वो दिन दूर नहीं जब न्यूयॉर्क से London महज 90 मिनट्स, जी हाँ सिर्फ 90 मिनट्स में आप पहुंच जाएंगे। यानी फ्लाइट में बैठकर एक छोटी सी झपकी के साथ ही अगले पल आप London पहुंचेंगे और ये जल्द ही पॉसिबल होने वाला है क्योंकि NASA इस दिशा में एक बड़े प्रोजेक्ट पर लगा हुआ है, काम कर रहा है। NASA एक ऐसे supersonic passenger flight पर काम कर रहा है जो महज कुछ ही घंटों में यूएस से यूरोप तक पहुंचा देगा। इस supersonic की स्पीड जो है 3000 mile per hour होगी। NASA के मुताबिक 50 ऐसे एयर रूट्स हैं जहां supersonic flights के लिए passenger market develop किया जा सकता है। दरअसल यूएस में फिलहाल supersonic flight ban है। वहीं आपको ये भी बता दें कि 60 के डेकेड्स में ऐसी कोशिशें हुई थी, तब इस तरह की कमर्शियल फ्लाइट के लिए 128 सीटर 14 कॉन्कर्ड जेट तैयार किए गए थे, लेकिन एक प्लेन क्रैश में 113 लोगों की मौत के बाद इसे बंद कर दिया गया था। हालांकि अब फिर से कोशिशें शुरू हो रही हैं। अब NASA का X-59 जल्द ही उड़ान के लिए तैयार होगा। बताया जा रहा है इसमें नॉइज पॉल्यूशन का भी इशू नहीं होगा, क्योंकि दावा किया जा रहा है ये जेट सिर्फ 60 डेसिबल तक का सोनिक बूम करेगा।